जब भी हम घर पे डोसा बनाते हैं, हमारा डोसा डोसे तावे पे चिपक जाता है, क्रिस्पी नहीं बनता और टेस्टी नहीं बनता है, बिल्कुल मार्केट जैसा नहीं बनता है। तो आइए मैं बिल्कुल टिप एंड ट्रिक्स के साथ इजी बताऊँगी कि कैसे घर पे मसाला डोसा तैयार करें। दोस्तों, मैंने डोसा बनाने के लिए एक कप उड़द का दाल लिया और उसे अलग बर्तन में रख दिया। यहाँ पे डोसा का बैटर बनाने के लिए मैंने सोना मंसूरी चावल लिया। आपके पास डोसा वाला चावल होगा तो वो भी ले सकते हो। बासमती चावल मत लेना क्योंकि उसका डोसा बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनता है मार्केट जैसा। तो मैंने तीन कप सोना मंसूरी चावल, एक कप उड़द की दाल ली। चावल को मैं अच्छे से धो लूँगी, उसके अंदर जितने भी डस्ट हैं सब बाहर निकल जाएँगे। मैंने चावल को तीन पानी धोया है, मसल मसल कर धोऊँगी और उसके बाद मैं उड़द दाल को धोऊँगी ताकि उसमें भी जितना डस्ट है सब बाहर निकल जाए। दोनों में पानी भर के मैं सात से आठ घंटे के लिए भिगोने के लिए रख दिया। मैंने दोपहर को दो बजे भिगोया था और रात को ग्यारह बजे तक वेट किया। रात को दस बजे जब सोने जा रहे थे सब लोग, तो मैंने सोचा कि दाल को मैं ना भिगो पीस लूँ ताकि है ना कल सुबह में मेरा बैटर अच्छे से तैयार हो जाए और अंश का स्कूल का नाश्ता भी हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं चावल को पीसूँगी। चावल का सारा पानी निकाल के बाहर कर दिया और थोड़ा सा पानी, एक चौथाई कप पानी मैंने लिया और चावल में डाल दिया और दो से चार बार मिक्सचर घुमाया। एकदम चावल है ना बिल्कुल पेस्ट की तरह पीसना चाहिए, उसमें थोड़ा भी लम्स या थोड़ा भी चावल का दाना नहीं होना चाहिए। मैंने चावल को दो बार में पीस लिया ग्राइंडर में। अगर आपका देख रहे हैं बिल्कुल एकदम पेस्ट की तरह है, उसमें चावल का एक दाना भी नहीं है। इसी से आपका है ना बहुत अच्छा बनता है बैटर। इसके बाद मैंने उड़द दाल पूरा डाल दिया और उसको पीस लिया। ये मेरे मिक्सचर का सबसे बड़ा वाला जार है। थोड़ा सा मैंने वन फोर्थ कप मैंने पानी लेके पीसा और ये बिल्कुल मैदा की तरह हो जाना चाहिए, मतलब इसमें है ना एक भी है ना उड़द दाल खड़ा नहीं होना चाहिए। उड़द दाल को मैंने है ना एक ही डायरेक्शन में गोल गोल घुमाकर फेंट लिया। इसे है ना तीन चार मिनट फेंट लेना चाहिए ताकि है ना उड़द दाल में खमीर है ना आपका है ना आराम से उठे और जिससे आपका डोसा अच्छे से तैयार हो जाए। यहाँ पे मेरे मैं चावल में उड़द दाल दोनों को इकट्ठे मिला दूँगी। मैं चावल और उड़द दाल एक साथ इसलिए नहीं भिगोया था क्योंकि अच्छे से नहीं पिसा पाता है, दोनों के दाने में डिफरेंट होता है। तो उड़द दाल क्या होता है, चिपचिपा होता है, जिससे चावल अच्छे से नहीं पिसा पाता। मैं यहाँ पे आलू को बॉईल करके ही सोऊँगी ताकि मैं सुबह में उठूँ और फटाफट मेरा नाश्ता बन जाए। यहाँ पे है ना, मैंने ये डोसा वाला तावा लिया है गाइस, इसी पे मैं आज रात को दो पराठा भी बना लूँगी ताकि मेरा है ना कल सुबह जब मैं नाश्ते के लिए डोसा बनाऊँ ना तो मेरा तावा पहले से प्रिपेयर रहे। सुबह का टाइम हो चुका है और मेरा है ना डोसा का बैटर देखिए कितना अच्छा तैयार हो चुका है, बिल्कुल खमीर उठ गया है। मैंने वर्थ वन फोर्थ मेरा बैटर था, फूल के आधा भगोना हो गया है। मैं अच्छे से चार पाँच मिनट फिर मिक्स कर दूँगी और जितना ज़रूरत है उतना ही बैटर को है ना एक कटोरा में निकाल लिया और बाकी को मैं फ्रीज़ में स्टोर करने के लिए रख दूँगी। आप तीन से चार दिन तक इसे स्टोर करके है ना अच्छे से डोसा बना सकते हो। कल का मेरा पराठा वाला जो तावा था वो बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया डोसा बनने के लिए। उस पर मैंने थोड़ा सा तेल और पानी का छींटा मारा, उसके बाद एक्स्ट्रा पानी को हटा दिया। और देखिए जल्दी जल्दी मैं बैटर को फैला रही हूँ। तो बैटर में नमक मैंने डाल दिया था और थोड़ा भी उसमें पानी मिक्स नहीं किया था। देख रहे हैं, थोड़ा सा मैंने इस पे है ना वो डाल दिया था गाइस, बटर डाल दिया और है ना डोसा का चटनी, शेजवान चटनी डाल दिया, थोड़ा सा पाव भाजी मसाला भी डाल दिया और सभी मिक्सचर को अच्छे से मिला दिया। मैं आज शाम को या कल डिटेल में डालूँगी कि मैंने इसका चटनी कैसे बनाया और आलू कैसे बनाया। देख रहे हैं ना गाइस, मेरा आलू भी डिफरेंट स्टाइल में बना है, जो ईजिली डोसा के ऊपर है ना आसानी से फैल जा रहा है। तो ये होता है मतलब कि आपका ना कभी-कभी आप डोसा बनाते होगे तो आपका आलू ऐसे पूरे लेयर में नहीं फैलता होगा। मैं मैंने आलू भी डिफरेंट स्टाइल में बनाया इसलिए मेरा फैल गया। और यहाँ पे मेरा डोसा बन के रेडी है। कुछ मैंने अपने हस्बैंड के लिए बनाया बनाया और है ना अंश के टिफ़िन में भी डाल दिया, थोड़ा सा आलू साइड में रख दिया, चटनी भी रख दिया। ये दूसरा टिफ़िन मैं देती हूँ ताकि मेरा बच्चा रास्ते में आते टाइम रिक्शा पे खा।